राधे राधे। sharmaji ki kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज के समय में पैसा इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत है। पैसा कमाने के लिए इंसान दिन रात मेहनत करता है, लेकिन इसके बाद भी वह इतना ही कमा पाता है जिससे उसकी रोजी रोटी चल सके। पैसा न होने के कारण उसे अपनी बाकी की इच्छाएं कभी-कभी मारनी भी पड़ती हैं। पैसा भी हर किसी को नहीं मिलता, ये भी सब भाग्य का खेल है। जिसको मिलता है उसको ज़रूरत से ज़्यादा मिल जाता है और जिसको नहीं मिलता उसे बहुत ही कम। बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो कम पढ़े लिखे हैं लेकिन अच्छी जॉब पर हैं, अच्छा खासा कमा भी लेते हैं। वहीं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो बहुत सारी डिग्रियां होने के बाद भी जॉब की तलाश करते रहते हैं। अपने जीवन में पैसों की कमी दूर करने के लिए आपको मैं एक छोटा सा उपाय बताती हूँ। इस उपाय को करने के बाद आपको बरकत होगी, जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं रहेगा। इस उपाय को आपको गुरुवार को यानी कि बृहस्पतिवार को करना है। यदि आप चाहते हैं कि आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहे तो आपको अपने पर्स में गुरुवार के दिन श्री यंत्र रखना चाहिए। लेकिन श्री यंत्र की पहले पूजा करनी है। विधि विधान से आप पूजा करें और फिर पर्स में रखें। दूसरा उपाय यह है कि आपको माँ लक्ष्मी को चढ़ाए गए चावलों में से थोड़े से आप चावल लें, एक कागज में उन्हें रख लें, उसकी पुड़िया बना लें और फिर अपने पर्स में रख लें। इस उपाय को करने से शुक्र ग्रह और माँ लक्ष्मी से संबंधित सकारात्मक आपको फल प्राप्त होंगे। आप पीपल के पत्ते भी अभिमंत्रित करके यानी कि भगवान का नाम लेकर अपने पर्स में रख सकती हैं, जिसमें भगवान विष्णु का वास होगा। धन संबंधी समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप अपने गुरु की तस्वीर भी पर्स में रख सकते हैं और माँ लक्ष्मी से संबंधित चीज़ें भी अपने पर्स में रख सकते हैं, जैसे गोमती चक्र, समुद्री कोड़ी, कमल गट्टे, चांदी का सिक्का। तो ये वस्तुएं आप रखेंगे तो माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। लेकिन इतना ध्यान रखना कि कोई भी वस्तु खंडित नहीं होनी चाहिए। मान लो आपने पुड़िया में चावल बांध कर रखे हैं तो कागज़ फट गया है आप उसे जल में प्रवाहित कर दें और दूसरा यानी कि पेज अच्छा मजबूत लेकर उसमें चावल डालकर रख सकते हैं। बस इतनी सी आपको बात ध्यान में रखनी है और अगर श्री यंत्र रखेंगे तो सबसे बेस्ट उपाय है। तो आप इनमें से कोई भी एक उपाय करें और फिर देखें माँ लक्ष्मी आपको कैसे माला माल करती है। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।